चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा का बटन दबा दीजिए और वीडियो शेयर जरूर करना। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, जब भी हम कहीं इन्वेस्टमेंट करते हैं तो सबसे पहले मन में सवाल आता है कि हमारा पैसा सिक्योर है या नहीं। जहां हम पैसा लगाने जा रहे हैं ऐसा तो नहीं है कंपनी डूब जाए, दिवालिया हो जाए तो हमारा नुकसान हो जाए। अगर कंपनी डूब भी जाती है तो कोई दिक्कत नहीं, हमारा पैसा वापस मिल जाएगा कि नहीं, इसकी क्या गारंटी है। ये सारी चीज़ें हमारे मन में सवाल जरूर आती हैं। इसी को लेकर के बहुत सारे लोग मेरे चैनल पर कमेंट किए lic को, lic के बारे में, चूंकि lic कंपनी के बारे में भी ऐसा कई बार अफवाह उड़ चुका है कि अगर lic डूब गई, lic जो है सरकार ने बेच दिया तो उसमें आम पब्लिक के पैसे का क्या होगा, क्या गारंटी है कि वो पैसा आम पब्लिक को मिल जाएगा। तो बिल्कुल ये बात जायज़ है और ऐसे मन में सवाल आने भी चाहिए, क्योंकि हमारी मेहनत का पैसा होता है, कड़ी मेहनत से अगर हम पैसा कोई कमा रहे हैं और कहीं भी हम लगा देते हैं और वो नुकसान में जाता है तो उससे दुख तो होगा ही, हमें भी होता है, आपको भी होता है, ह्यूमन नेचर है, सभी को होता है, होना भी चाहिए। अब बात आती है lic की। lic का जो पैसा आप, आप अगर lic में पैसा लगाए हैं तो भी ठीक है, नहीं लगाए हैं तो भी ठीक है, लेकिन जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए lic में जो पैसा आप लगाए हैं ठीक इसलिए है क्योंकि इसमें जो है एक सोवरेन बॉन्ड नाम की गारंटी होती है, जिसके तहत lic और गवर्नमेंट के बीच में एक जो है समझौता होता है कि अगर किसी कारण से lic दिवालिया होती है तो आम पब्लिक का पैसा गवर्नमेंट पे करेगी, ये जिसके तहत पाँच परसेंट प्रॉफिट का पाँच परसेंट हर साल lic गवर्नमेंट को देती है। ये आपको जो है बहुत सारी जगह ये इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब इसके तहत जो है lic जो पैसा दे रही है उसकी वजह से जो है सरकार गारंटी देती है कि ठीक है, अगर ऐसा कुछ होता है तो वो पैसा जो है गवर्नमेंट आम पब्लिक को दे देगी। तो ठीक इसलिए है कि आपका पैसा सुरक्षित है। अब दूसरी बात कि अगर आप नहीं लगाए हैं तो ठीक कैसे। देखिए lic में जो रिटर्न होता है वो पाँच परसेंट के आसपास होता है। बहुत सारे लोग जो है, जो लोग नॉलेज रखते हैं शेयर मार्केट की या प्रॉपर्टी में लगाते हैं जो पैसा, उसमें बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट का मार्जिन आ जाता है। तो कई बार जो है नुकसान भी होता है, बट अगर आप अच्छी नॉलेज रखते हैं तो उसमें अच्छा पैसा कमा सकते हैं। या, या लॉन्ग टर्म में अगर आप म्यूचुअल फंड लेते हैं तो उसमें भी आपको अच्छा रिटर्न मिल जाता है। तो lic के कंपेरिजन में आपको रिटर्न वहाँ ज़्यादा मिल जाता है। सिक्योरिटी की बात करें तो lic में आपको सिक्योरिटी तो मिल जाती है, लेकिन जो मुनाफा होता है, जो रिटर्न होता है लॉन्ग टर्म में, बाकी इंडस्ट्री से, बाकी कहीं दूसरे एरिया से आप मिलाएंगे तो lic में आपको कम मिलेगा। पाँच परसेंट के आसपास रिटर्न होता है इसमें। चाहे आप बीस साल के लिए पॉलिसी ले लो, आपको पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं मिलने वाला है। लेकिन अगर पाँच साल आप, पाँच साल दस साल आप कहीं म्यूचुअल फंड में डाल दीजिए तो कई बार अगर आपकी अच्छी नॉलेज है तो आप देखेंगे कई बार उसमें जो है पाँच साल दस साल में ही बीस परसेंट तीस परसेंट का रिटर्न आ जाता है। और अगर एवरेज देखें पिछले दस सालों का, कभी भी निकाल लीजिए, पिछले दस सालों का आप म्यूचुअल फंड का रिटर्न कहीं भी कंपेयर कर लीजिएगा, हमेशा जो है दस से बारह परसेंट का एवरेज रिटर्न आपको आसानी से मिल जाता है। तो आपको जो इन्वेस्टमेंट करना होता है, अगर आप अच्छी नॉलेज रखते हैं तो मैं तो सुझाव दूंगा कि आप म्यूचुअल फंड में करिए, एसआईपी करिए, प्रॉपर्टी में लगाइए। अगर आप बिल्कुल ही सुरक्षित पैसा चाहते हैं, नहीं आपको कुछ भी नहीं देखना है, आपका पैसा चाहे डबल ही हो बीस साल में तो आप lic में लगा दीजिए, बीस साल में आराम से डबल हो जाएगा और सुरक्षित भी रहेगा। इन्फॉर्मेशन कैसा लगा कमेंट करके बता सकते हैं। चैनल पर नया सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.